जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां चंद्रबदनी। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल में पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत है और मां भगवती का आशीर्वाद आप सभी के जीवन में बना रहे, यही मां भगवती के चरणों में हमारी करबद्ध प्रार्थना है। तो मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से मैं पंडित दीपक उपाध्याय देवभूमि उत्तराखंड से आज का जो वीडियो है वह meen rashi ke jatakon के लिए कैसा रहेगा 2023, इस पे चर्चा करेंगे। फरवरी से लेकर के और दिसंबर तक का महीना कैसा रहेगा meen rashi ke jatakon के लिए। तो जो हमसे पहली बार जुड़ रहे हैं वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली जो वीडियो हैं वह समय समय अनुसार आप तक पहुंचती रहें। और वीडियो में आप सभी लोग अंतिम तक अवश्य बने रहें ताकि जो है अंतिम में जो हम आपको उपाय बताते हैं उस उपाय से जो है आप लाभान्वित हो सकते हैं और जो भी आपके जीवन के कष्ट हैं वह दूर हो सकते हैं। तो उस उपाय को भी आप जरूर सुनें, तो इसलिए वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें। तो बात करेंगे meen rashi ke jatakon की कि meen rashi ke jatakon का कैसा रहेगा या 2023 का जो है फरवरी से लेकर दिसंबर तक का महीना। तो वैदिक ज्योतिष के अनुसार जो है meen rashi पर जो है गुरु देवता का आधिपत्य है। गुरु ग्रह को जो है ज्ञान वृद्धि और समृद्धि का कारक जो है माना जाता है। जिस व्यक्ति की जन्म कुंडली में गुरु महाराज जो है सकारात्मक स्थित होते हैं उन लोगों को समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा जो है प्राप्त होती है। वहीं अगर meen rashi की हम 1 जनवरी 2023 की गोचर कुंडली के ग्रहों की स्थिति देखें तो आपकी गोचर कुंडली के लग्न भाव में जो है वह खुद देवगुरु बृहस्पति महाराज विराजमान रहेंगे। साथ ही दूसरे भाव में राहु और चंद्रमा की युति होगी और साथ ही तीसरे भाव में मंगल और अष्टम भाव में केतु जो है केतु विराजमान होंगे। वहीं दसम भाव में बुध और सूर्य बुध आदित्यादि योग बना रहे हैं। साथ ही ग्यारहवें भाव में जो है शनि और शुक्र जो है वह भ्रमण कर रहे हैं। तो 17 जनवरी को शनिदेव जो है वह गोचर कर चुके हैं और आपके लाभ स्थान में 12वें भाव में आ चुके हैं, जिससे आप पर जो है शनि की साढ़े साती का जो है प्रभाव शुरू हो चुका है। वहीं अप्रैल में देवगुरु बृहस्पति आपके दूसरे भाव में गोचर कर जाएंगे, जो बहुत ही शुभ स्थिति मानी जा रही है। वहीं राहु ग्रह जो है आपके लग्न भाव में और केतु ग्रह जो है आपके सप्तम भाव में गोचर कर जाएंगे। तो जानते हैं meen rashi ke jatakon के लिए कैसा रहेगा 2023 करियर, कारोबार और पारिवारिक जीवन के लिहाज से, तो इस पे चर्चा करते हैं। तो meen rashi ke jatakon का सर्वप्रथम बात करेंगे काम और कारोबार कैसा रहेगा। तो साल 2023 में गुरु ग्रह के आशीर्वाद से आपका काम कारोबार अच्छा चलेगा और वहीं जो है शनि की साढ़े साती जो है आपका नकारात्मक प्रभाव आपकी नौकरी और व्यापार पर पड़ता नहीं दिख रहा है। वहीं अप्रैल के बाद जो है धन लाभ अच्छा होगा। जो कारोबारी हैं, जो कारोबार करते हैं meen rashi ke jatak, वह कोई अच्छी सी डील फाइनल कर सकते हैं। साथ ही जो नौकरी पेशा करने वाले लोग हैं उन्हें भी कोई सुसूचना जो है प्राप्त हो सकती है। वहीं अगर हम आप वहीं अगर हम बात करें कि कोई नया कार्य आप शुरू करना चाह रहे हैं तो 22 अप्रैल से पहले कर सकते हैं। 22 अप्रैल से पहले जो है बहुत अच्छा समय आपके लिए है। 22 अप्रैल से पहले आप नया कारोबार शुरू कर सकते हैं। बात करेंगे meen rashi ke जातकों का वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा 2023 में। तो इस साल आपके जो हैं प्रेम संबंध और वैवाहिक जो जीवन है वह बहुत ही सुंदर रहने वाला है। वैवाहिक जीवन के संबंधी जो रिश्ते हैं, वह वैवाहिक जीवन का जो रिश्ता है वह मजबूत रहने वाला है, क्योंकि गुरु जो हैं देवगुरु बृहस्पति आपकी गोचर कुंडली के लग्न भाव में संचरण कर रहे हैं, लेकिन मन में जो है मानसिक तनाव जरूर रह सकता है, इसलिए सोचने से आपको बचना है। वहीं जो लोग अविवाहित हैं उनका अप्रैल तक रिश्ता भी पक्का हो सकता है। इस साल में जो है अप्रैल महीने तक आपका रिश्ता पक्का हो सकता है। बात करेंगे meen rashi के जातकों की आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी 2023 में। तो शनि महाराज की साढ़े साती जो है शुरू हो चुकी है और शनि महाराज के साढ़े साती शुरू होने के कारण खर्चे कुछ ज्यादा हो सकते हैं, यात्राएं भी आपकी ज्यादा हो सकती है, कुछ सेविंग भी इस साल जो है वह आप कर सकते हैं, लेकिन प्रॉपर्टीज में इस साल निवेश करने से पहले आपको सोचना होगा। साथ ही जिन लोगों की कुंडली में शनिदेव उच्च हैं या शुभ विराजमान है उनको शनि की साढ़े साती में लाभ के संकेत मिलते हैं। जिनकी कुंडली में शनि महाराज उच्च हैं या शुभ भाव में विराजमान हैं तो उनकी कुंडली में जो है शनि महाराज जो है लाभ देंगे। उस ऐसे जातकों को शनि महाराज जो है लाभ प्रदान करेंगे। बात करेंगे meen rashi के जातकों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा 2023 में, तो स्वास्थ्य पे भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो आप लोग जो meen rashi के जातक हैं उनकी सेहत कैसी रहेगी 2023 में, इस पे बात करते हैं। तो सेहत के लिहाज से देखा जाए तो 2023 आपके लिए अच्छा है, क्योंकि गोचर कुंडली में वर्ष के अंत तक ग्रह नक्षत्रों की जो चाल है वह अच्छी रहेगी और साथ ही जनवरी का महीना आपके लिए जो था वह लाभकारी था, तो वह लाभ आप उठा चुके होंगे। परंतु 15 फरवरी से लेके जो 15 फरवरी है, 15 फरवरी से लेकर के 14 जो मार्च तक का समय है, 14 मार्च तक अपनी सेहत का विशेष ख्याल आपको रखना होगा। साथ ही 15 अक्टूबर से लेकर के 16 नवंबर तक स्वास्थ्य का ख्याल है वह आपको रखना है। वहीं 15 दिसंबर से साल के अंत तक भी आपको सावधान रहने की जरूरत है।
मतलब इस बीच में जो है कोई पुरानी बीमारी आपकी उभर के आ सकती है, आ सकती है और साथ ही कोई दुर्घटना के योग भी बन रहे हैं। तो यह समय जो है आपको सावधानी से चलना है, सावधानी से यह समय व्यतीत करना है। बात करेंगे meen rashi ke jatakon का करियर और शिक्षा कैसी रहेगी 2023 में। तो साल 2023 में जो है वह आपकी शिक्षा पे क्या असर पड़ेगा और आपका करियर कैसा रहेगा। तो अप्रैल महीने में जो है गुरु ग्रह आपके देवगुरु बृहस्पति जो है आपके लग्न भाव में स्थित रहेंगे और पंचम भाव पे उनकी दृष्टि रहेगी। तो इसलिए इस समय अगर आप किसी उच्च कोर्स में दाखिला लेना चाहते हो तो इस बीच में आप ले सकते हैं। वहीं इस बीच में आपको जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा है उनमें भी आपको सफलता मिल सकती है। साथ ही विदेश जाकर पढ़ाई करने का भी आपको मौका जो है वह अवसर आपको मिल सकता है। लेकिन साढ़े साती शुरू होने से शनिदेव जो हैं छात्रों, जो छात्र हैं उनके मन को भटका सकते हैं, इसलिए आपको जो छात्र हैं उन्हें पढ़ाई पे फोकस रखना है जिससे आपका मन न भटके। और अब बात करेंगे कौन सा उपाय करें कि जिससे यह 2023 जो है आपका शुभ आनंद में व्यतीत हो और जिससे आपकी शिक्षा, कारोबार और व्याप कारोबार से लेकर के स्वास्थ्य से लेकर के आपको शुभ लाभ प्राप्त हो। तो ऐसा एक महा उपाय हम आपको बताते हैं जिस उपाय को करने से आपके जीवन में सुख शांति की प्राप्ति होगी। तो वह उपाय आपको बताते हैं, इस उपाय को आप जरूर करें। जो ज्योतिष जो ज्योतिष शास्त्र है उनके अनुसार, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस साल जो है meen rashi ke jatakon को पुखराज जो रत्न है वह धारण कर सकते हैं, धारण करें जिससे आपको शुभता की प्राप्ति होगी। साथ ही साथ आपको क्या करना है कि बुधवार के दिन एक नारियल जो है नीले कपड़े में लपेट करके, नीले कपड़े में बांध करके उसे जल में आपको प्रवाहित करना है। वहीं जो है पांच बादाम भी साथ में आपको उस नारियल के साथ में पांच बादाम भी प्रवाहित करने हैं। और हल्की जो है हल्के से आपको, आपको प्रतिदिन अपने पे हल्दी का तिलक अपने माथे पर लगाना है। हल्दी का आप तिलक करें। ऐसा करने से आपके जो कष्ट हैं वह कष्टों से आपको मुक्ति प्राप्त होगी, आपके सारे दुख दारिद्र दूर होंगे। तो यह उपाय आप जरूर करें, आपको, आपकी समस्त मनोकामनाओं को फिर भगवान पूर्ण करेंगे। तो यह उपाय जरूर करें और अपने जीवन में सुख शांति का अनुभव प्राप्त करें। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा कृपया कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं और अपने इष्ट मित्रों के साथ वीडियो शेयर करना ना भूलें। पुनः दूसरे वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए जय श्री राधे, जय माता दी, हर हर महादेव शंभो।